तो ये बताइए, इसमें आप क्या क्या काम इससे करती हो आप?
सारा काम करते हैं इससे।
अच्छा, जैसे आप इस, इस समय सब्जी बना रही हो, हैं?
हाँ।
काय की सब्जी बना रही हो?
अब तो आलू बनने हैं।
अच्छा, आलू बनना है, आलू टमाटर।
हाँ।
अच्छा, तो जैसे पशुओं का भी काम इससे, दलिया वगैरह बनाते हो आप इससे ही?
हाँ, सारा काम करते हैं इससे।
अच्छा अच्छा, तो बढ़िया चल रहा है ये।
हाँ, बढ़िया चल रहा है।
तो एलपीजी गैस के मुकाबले इसमें कितना खर्चा आप जो है कम कर लेते हो महीने में?
इसमें इसमें तो
जी जी।
पूरा खर्चा हम तो इसमें ही करते हैं अपना।
अच्छा, पूरा सब कुछ काम इस पे ही लग...
हाँ, सब सारा काम।
अच्छा, जैसे क्या और पशुपालन करते हैं किसान भाई गाँव में, तो उन्हें क्या कहना चाहोगे, क्या वो भी अपने घर लगवाएं इसके लिए?
हाँ। हाँ, वो भी सब लगवा लें तो अच्छा ही है ये।
अच्छा, बढ़िया चीज़ है ये। दोस्तों नमस्कार, आपका अपना मैं निरंकार शर्मा आपके अपने यूट्यूब चैनल शक्तिशाली किसान पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं बायोगैस प्लांट, जिसे बोलते हैं गोबर गैस प्लांट। गांव में गोबर गैस प्लांट के नाम से ही किसान भाई इसे जानते हैं। तो किसान साथियों, आपके सामने आप देख पा रहे हैं गोबर गैस प्लांट है। इसकी जानकारी हम आपको दिलाएंगे किसान भाई से, जो इसे लगातार चला रहे हैं, अपनी रसोई में भी इससे काम ले रहे हैं और बिजली बनाकर भी इससे काम ले रहे हैं। वो काफ़ी इससे कार्य कर रहे हैं। इसकी पूरी जानकारी मैं आपको दिला दूं किसान भाई से। सबसे पहले मैं आपको किसान भाइयों कराता हूं किसान भाई से परिचय, जो जिनके घर में यह गोबर गैस लगी हुई है। तो नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
तो सर ये बताइए, जैसे कि हम आपका ये गोबर गैस प्लांट देख पा रहे हैं, ये आपने कब लगवाया?
इसे जो हाँ सब मेरा नाम महिपाल सिंह, गांव सिरसानाल, और ये <clears throat> सन उन्नीस सौ सत्तानवे में हमने ये बनाया था।
सबसे पहले आप अपना परिचय कराइए। जी। जी। अच्छा अच्छा।
इसी समय हम जब मकान बनाया था यहाँ, तो उसी समय ये बनाया था।
हम्म। अच्छा, तो जैसे ये बता, इसके बारे में बताइए, कितने घन मीटर का ये गड्ढा है और कितने घन मीटर का टैंक है, इसके बारे में बताइए।
ये ये, ये इसकी जो गहराई है, टैंक की गहराई चौदह फीट, चौदह फीट हाँ।
हम्म। अच्छा, चौदह फीट इसकी। जी।
इसका सर्किल जो है वो बारह फीट, इसका जो व्यास है बारह फीट।
जी। हम्म, व्यास बारह फीट है।
और ये जो है बीच में इसमें इस अंदर सात फीट तक इसमें दो हिस्से टू पार्ट बने हुए हैं।
जी।
उसमें फ्रेम लगा हुआ है और फ्रेम के ऊपर ये जो गोल चमक रहा है आपको, इसका ड्रम ये ये उसके ऊपर टिका हुआ है फ्रेम के ऊपर।
जी। जी जी। जी जी। अच्छा अच्छा। तो सर ये बताइए, जैसे कि इसमें कौन से लोहे का प्रयोग किया गया है, जो कि आपने बताया कि उन्नीस सौ सत्तानवे में लगा था ये, तो इसमें कैसे ये काम कर रहा है, इसके बारे में जानकारी दीजिए।
बस ये लोहे की चादर से बना हुआ है।
जी, मतलब मजबूत लोहे से बना हुआ है ये, हैं?
हाँ, अच्छे लोहे से बना हुआ है, बढ़िया। और ग्राम उसके ग्राम ये जो हाँ, ये हमारी खादी ग्राम उद्योग योजना के अंतर्गत ये लगा हुआ है।
अच्छा अच्छा अच्छा। जी, मतलब कौन सी योजना के तहत लगा था ये? जी। जी।
और सरकार द्वारा जो है इसमें काफ़ी सब्सिडी भी दी जाती है।
जी। जी जी। तो आपको इस हम्म हम्म सरकार ने।
इसका जो टैंक, ये जो टैंक है ये हमने बनाया था और ड्रम दिया सरकार ने, ड्रम दिया।
अच्छा, तो उस समय आपका इसमें कितना खर्चा लगभग आ गया, इसकी जानकारी दीजिए।
इसमें
जी।
इसमें हमारा कम से कम उस समय पच, हाँ उस समय पच्चीस तीस हज़ार के बीच में खर्चा आ गया था।
उन्नीस सौ सत्तानवे में कितना खर्च हुआ है? पच्चीस तीस हज़ार रुपये के करीब में आपका इसमें खर्चा आ गया था।
हाँ खर्चा। जी जी।
अच्छा, तो ये बताइए, जैसे किसान भाई आजकल जो है गैस काफ़ी महंगी हो रही है और रसोई गैस से, एलपीजी गैस से वो जूझ रहे हैं, एक महीने में एक ही एलपीजी का सिलेंडर ख़त्म हो जाता है, तो उन किसान भाइयों को बताइए जो इससे काफ़ी लाभ ले सकते हैं।
जी जी जी। नहीं इसमें ये है ना, जब हम पशु तो पालते हैं खेती के साथ साथ, अब पशु पालते हैं तो गोबर तो हमें मिलता ही है।
जी जी। जी जी।
अब वो गोबर का ये हमें दोहरा फ़ायदा है इसमें।
जी।
हाँ, आम के आम गुठलियों के दाम, गुठलियों के दाम, यानी गैस तो फ्री मिलती है और खाद भी बढ़िया बनता है एकदम।
अच्छा, आम के आम। जी। हम्म। अच्छा अच्छा, खाद भी बढ़िया मिल जाता
हाँ बढ़िया बनता है और ज़्यादा मात्रा में बन जाता, क्योंकि इसकी जो
ज़्यादा। तो जैसे सर आपने जैसे खाद के बारे में बताया है, तो इसके खाद के बारे में बताइए। जैसे आपका ये खाद हम देख पा रहे हैं, सलरी आपकी ये पड़ी हुई है इसमें, ये पतला गो।
हाँ इसमें इसमें ना हम ज़्यादा से ज़्यादा जितना कूड़ा करकट होता है उसमें डाल देते हैं तो और ज़्यादा खाद हमें प्राप्त हो जाती है।
जी। हम्म। अच्छा, कूड़ा डालने से, जैसे पुराली पुराली वगैरह डालने से इसमें सब गल जाती है।
कूड़ा हाँ हाँ भी सब जब जो इसमें जितना भी भूसा वगैरह ये ये जो इतने अवशेष होते हैं फसल के, वो सब सब इसमें डाल देते हैं।
हम्म। हम्म, वेस्ट। जी। अब सर इसकी बात करते हैं, इसकी जैसे कि आपने बताया ये जिसका हम ये ट्रॉली नुमा इसका देख पा रहे हैं घुमाने वाला, ये कैसे कैसे घुमाया जाता है और इसमें कितने पशुओं का होना ज़रूरी है इस बायोगैस को लगाने के लिए।
ये इसमें इसमें जो ये प्लांट है, ये इसका जो है साइज़ है पच्चीस घन मीटर, पच्चीस घन मीटर साइज़ है इसका।
हम्म जी। अच्छा, 25 घन मीटर का। जी जी।
और इसका जो टेक्निकल फार्मूला है उसमें ये तीन कुंटल गोबर रोज़ डाल डालेंगे तब ये जो है इसका सही रूटीन बन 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 पाएगा।
हाँ, बनेगा लगातार 24 घंटे भी गैस हमें ये देगा ये।
हाँ ती, तीन कुंटल गोबर कम से कम इसे चाहिए रोज़ का।
अच्छा अच्छा।
तो इसमें तो ये चरखी जो लगी हुई है इसमें इसमें गोबर डाल देते हैं और उसमें पानी,
हम्म जी। चरखी के द्वारा पानी डाल के घुमा देते हो।
हाँ पानी डाला वो पतला हो जाता है, फिर घुमा के उसकी लुगदी बना देते हैं, तो वो अपने आप ही स्वतः ही अपने आप ही चला जाता है नीचे।
हम्म हम्म। अच्छा।
इसमें पाइप लगा हुआ तो इसकी टंकी में पहुंच जाता है नीचे।
जी। अच्छा अच्छा। तो सर ये बताइए, जैसे कि और आप जानकारी दें इसके, जैसे एलपीजी गैस में तो खतरा रहता है कि आ, खुली रह गई।
नहीं एल एलपीजी गैस से तो ये बहुत ही सस्ती है, ये तो एकदम सस्ती है, ये तो जीरो जीरो बजट, इसे जीरो बजट कह सकते हैं।
जी। जी। अच्छा।
और एलपीजी गैस जो है तो इसके मुकाबले बहुत ख़तरनाक भी होती है।
हम्म जी बताइए।
उसमें जो है एक थोड़ी सी लापरवाही अगर हो हो जाए तो दुर्घटना का बहुत ज़्यादा खतरा रहता।
अच्छा, दुर्घटना का।
हाँ इसकी गैस जो है तो ये गैस फॉर्म में होती है और उसके मुकाबले जो इसा खुल भी जाए कहीं अगर मान लो गलती से भूल बस, तो वो कोई दुर्घटना का खतरा इसमें नहीं है कुछ।
हम्म। हाँ। अच्छा।
हाँ वो अपने आप उड़ जाती है इसी हवा में।
बिल्कुल, मतलब ये गैस ऑटोमेटिक उड़ जाती है।
हाँ कोई खतर कोई खतरे वाली बात नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
बर्तन बर्तन इसके मुकाबले
हम्म
जो वो उसकी गैस है एलपीजी, उसके मुकाबले इसके बर्तन भी जो है बिल्कुल साफ़ रहते हैं, कोई कोई उसमें जो किसी तरह का कालापन वगैरह नहीं आता है।
हम्म। मतलब रसोई के बर्तन जो है बिल्कुल साफ सुथरे रहेंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं आती है।
हाँ बिल्कुल फ्रेश, बिल्कुल फ्रेश, साफ सुथरे, कोई रिएक्शन नहीं है किस तरह का।
और बात करते हैं अब जैसे क्या स्वास्थ्य के प्रति, अब एलपीजी गैस के बारे में आपने बताया कि वो ऐसे कैसे काम करती है।
हाँ हाँ।
अब उस बात करते हैं कि एलपीजी गैस के मुकाबले इसकी रोटी आपको कैसी लगती है, इसके बारे में बताइए कुछ।
नहीं तो रोटी तो चूल्हा सेम उसका भी ऐसा ही होता है, थोड़ा सा थोड़ा सा फ़र्क है बस ज़रा सा।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। जी
और वही तवा है, वही चूल्हा जैसा अमूमन होता है।
जी।
तो खाना में कोई दिक्कत नहीं है, खाना तो बहुत स्वादिष्ट बनता है, क्योंकि इसमें स्पीड जो होती है इसकी बहुत मध्यम स्पीड मध्यम स्पीड होती है।
तेज होती है। अच्छा अच्छा।
हाँ कभी भी तेज़ स्पीड नहीं होती है। जो बड़ा चूल्हा अगर चलाएंगे, बड़ा बड़ा चूल्हा होता है इसका एक, उसे भट्टी बोलते हैं, वो बड़े काम के लिए किसी जैसे मान लो कोई फंक्शन वगैरह घर में है तो उसका इस्तेमाल भी कर लेते हैं।
जी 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 जी। और सर जैसे इसकी नोजिल हम देख पा रहे हैं, कुछ यहाँ से कुछ कमबर्ती वगैरह हम, अच्छा डिलीवरी वाल कह सकते हैं इसे जो है।
ये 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 डिलीवरी डिलीवरी वाल कह सकते हैं इसे। इसे हम बंद भी कर देते हैं और इसी से चालू हो जाता है।
हम्म
जो वाल लगा, सेफ्टी वाल लगा हुआ।
जी। सर जैसे कि आजकल जो है पोर्टेबल टैंक आ गए हैं प्लास्टिक वाले, तो उस हाँ तो इसके लिए बताइए, जैसे क्या आजकल आपका इसे जो है इसे और भी मॉडिफाइड आप कर करना चाहते हो तो इसके लिए बताइए आप,
इसके इसके लिए नहीं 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 अगर मॉडिफाइड
क्योंकि इसकी जो है ज़्यादा उम्र नहीं है, गल जाएगा ये।
ये ये इसे अभी पच्चीस वर्ष हो चुके हैं, लगभग पच्चीस साल हो चुके हैं।
हम्म क्योंकि आपने दे, मैं देख पा रहा हूँ ये ये सामने जो है यहाँ पर ये गल चुका है।
हाँ हाँ ये हाँ लोहा है थोड़ा सा देखो तो जंग तो आएगी इस पर।
हाँ लोहा है। और हम्म अच्छा, सरकार का ये है कि प्लास्टिक का प्रयोग ज़्यादा किया जाए और आ, प्लास्टिक से प्रयोग करने से जो है
हाँ उसमें फ़ायदा रहेगा क्योंकि गोबर में जो है तेज़ाब होता है, तो हो सकता है कि वो प्लास्टिक वाला जो इसके मुकाबले ज़्यादा स्टेबल रहे।
जी जी हम्म अच्छा
हाँ ज़्यादा दिन तक चल सकता है वो।
जी। तो सर आप अपने अनुभव बताइए, जो आपने कितना इससे लाभ अब तक लिया।
इसका आप ये लगा लो पच्चीस साल लगभग ऐसा हो चुके हैं।
जी।
इसमें इतनी गैस बनती है, ये काफ़ी बड़ा है कि अगर चौबीस घंटे भी चूल्हा चलाओगे तो गैस कम नहीं हो सकती, गैस लगातार बनती रहेगी।
हम्म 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 अच्छा, फिर लगातार बनती रहेगी।
लगातार चूल्हा चलाओ चौबीस घंटे तो कोई दिक्कत नहीं।
अच्छा, और जैसे कि आप खेती बाड़ी करते हो, इसका खाद डालते हो, तो आपके खेतों पर इसका सैलरी डालने का क्या प्रभाव पड़ा है?
हाँ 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 जो हमारा अमूमन जो साधारण खाद होता है गोबर का, उससे इसमें नाइट्रोजन ज़्यादा होती है और मात्रा भी ज़्यादा मिल जाती है हमें, क्योंकि इसमें जो कंपोस्ट वगैरह हम डालते रहते हैं तो उसके उसकी वजह से इसकी मात्रा बढ़ जाती है।
हम्म जी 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 जी
और वैसे तो आप ये मान लो कि खाद तो कूड़ा करकट से ही बनता है, कूड़ा करकट इसमें डालते रहते हैं।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो और किसान भाइयों को जैसे कि हर घर में पशु है, लगभग सत्तर प्रतिशत जो है गांव में पशुपालन किया जाता है, आप खर्चे बचाने के लिए किसान भाइयों को क्या राय दोगे अपनी?
नहीं इसमें देखो वैसे तो किसान इससे जो है ट्यूब लाइट वगैरह भी चला सकते हैं, इसकी लाइट आती है अलग से।
हम्म जी जी
तो और हमारे गांव में कम से कम पाँच सात प्लांट ऐसे हैं जो अभी तक लगातार चल रहे हैं।
हम्म जी गोबर गैस प्लांट।
जी हाँ, ये उसी समय के लगे हुए हैं, उसी बराबर योजना आई थी कोई सन पचानवे के आसपास, तो उसमें सबके सभी चल रहे हैं अभी तक, किसी का कोई गड़बड़ नहीं है, कोई टेक्निकल प्रॉब्लम इसमें आज तक आई नहीं।
जी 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 लगातार चालू आई नहीं। अच्छा, तो किसान साथियों, आज आपने देखी गोबर गैस प्लांट कैसे हम अपने घरों में लगा सकते हैं और इससे खर्चे हम कैसे कम कर सकते हैं। रसोई में चल चलाते हुए आगे हम आपको इसका डेमो वीडियो भी दिखाएंगे, कैसे माताएं बहनें हमारी घरों में रसोइयों में कैसे काम करती हैं और कितना लाभ इससे वो ले रही हैं और कितने खर्च हम जो है एलपीजी गैस के मुकाबले इससे बचा सकते हैं। इसे जो है ब्याह शादियों में भी आप बड़े तौर पर इसे भट्टी नुमा इसकी जो है इसमें सिस्टम दिया जाता है, उससे भी आप कार्य कर सकते हो। तो किसान भाइयों, मैं आपको जानकारी दे दूं कि सरकार इसमें लगातार कई योजनाओं के द्वारा इसमें जो है सब्सिडी दे रही है, तो उसे आप प्राप्त कर सकते हो। आज की वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान। धन्यवाद।